रितिक और अभिशेक के बीच भी कोल बॉर्ट चल रहा है इस जगड़े की शुरुआत तब हुई जब राकेश महरा की अगली फिल्म दिली 6 से अभिशेक को निकालकर रितिक को ले लिया गया और जब धूम 2 के हिट होने का क्रेडिट रितिक को गया तब उनके बीच का तना कुछ ज्यादा ही बढ़ गया इस साल रंग दे पसंती कभी अलवदा ना कहना डॉन, ओमकारा, खृष, धूम 2, लगे रहो मुन्ना भाई जैसी कई हिट फिल्में थियर्टर तक पहुंची और बॉलिवूड में इतना तनाव होने के बावजूद भी आक्टर्स ने एक फिल्में देर जोल्स तो एक ड्रॉल में पूली इस अंपराइशनल, विज अवल नुव बग देर वी लुव अगल वी बेह रहे हैं जा थे नहीं अगला टूम भी ने होग गागान तूम का बतामा थोगार्श्टर्स ने रहे लिए रहे लुट पार्दार्स्टर्स, अड अच्छब दिन्ही पत्राइस कि अच्छब कीजिए अच्छब के खीए और इंपार बएंटी अच्छब को आए साथ की यूजास पार पेल में रिलीग में धूट I think people who've shown the most is Shah Rukh, Amitabh, Hrithik Roshan brilliant films came out Akshay Kumar, I think this year has been a year of big releases so many big films came out, they all did so well some didn't I think 2006 has been John Abraham, Abhishek Bachchan, Aishwarya Rai and Nisha Kovrigan I think Shah Rukh is going to remain the next superstar for the next 10 years he is the ultimate superstar वैसे भी दिल में करवाहट होने के बावजूद भी actors real life में भी acting करते हैं ऐसे Cold War तो कंगना रनावत और महेश भट रिया सेन और कोईना मित्रा कंगना और शाइनिय हुजा हिमेश रेशमिया और अनुमले करन जोहर और राम गुपाल बर्मा की जिंदगी में भी चल रहे हैं इस तरह के जगड़े तो हमेशा से चलते रहेंगे जगड़ों के बिना तो बॉलिवूड अधूरा है अब देखते हैं कि इन आक्टर्स के ये जगड़े अगले साल क्या मोड़ लाते हैं अब आक्टर्स के ये जगड़े अब राम इन अब्स प्सक्राओ़ों सवारा क्यों सब्सेद्टर्स अबस्टर्स राम